हेलो नवश्कार दोस्तो तो आप देख रहे हैं जियो भनी उस्त वक्त हो गया है दो पहर की बड़ी खबरों को जानने का तो उसे पहले यदि आप हमारे चानल पान नहीं है तो चानल को सबस्क्राइब कर लें ताकि इसी तरह की देश तो नहीं कि आप सारी खबरों से रहसे केंद्री ग्रिहराज्यमंत्री नित्यानंद राय ने संसत को सूचित किया कि ग्रिहमंत्राजर ने देशवर के सहरों के ना बदलने के लिए पिछले पाँच वर्सों के दौरान प्राप्त प्रस्ताओं पर अनापत्ति प्रमाण पतर दिया है MSP पैनल में सामिल नहीं होगा सन्युक्त किसान मोचा केंद्र सरकार पर लगाए ये आरोब जिहां केंद्र की मूदी सरकार द्वारा फसलों के नियुनतम समर्थन मुल्यक को प्रभावी बनाने समेत खेती से जुड़ा हुए अन्य विश्यो को लेकर बनाई गई कमीटी से असंतुष्ट सन्युक्त किसान मोचा ने कमीटी का बहिसकार करने का एलान कर दिया है किसान मोचा ने साफ कर दिया है कि उसके प्रतिन धी MSP कमीटी में शामिल नहीं होंगे पंजाब में एक अगस्ते सभी यात्री वाहनों में वेहिकल लोकेशन ट्रैकिंग सिस्टम होगा सुरू जिहां पंजाब सरकार ने एक अगस्ते सभी यात्री सेवा वाहनों में वेहिकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाई सिस्टम सुरू करने का फैसला किया है यह कदम राजबे सभी वाहनों की प्रभावी निगरानी सुरिशित करने के लिए है परिवाहन मंतरी लालजीत सिंग ने परिवाहन अधिकारियों के कार्यालियों की समिक्षा के लिए एक बैठक के दुरान ये गोशना की है उद्व ठाकरे को एक और जटका लोगसबा देक्ष से मिले सिउशना के बारह बागी सांसद जिहां महाराष्ट के पूरु मुख्यमंतरी उद्व ठाकरे को एक और बड़ा जटका देते हुए सीशना के बारा बागी सांसदों ने लोकसबा देक्ष उंबरला से मुलकात की और उनसे संसद के निचले सदन में पार्टी का नेता बदलने का रोध किया असंतुष्ट सांसदों ने स्पीकर से विनायक राउत की स्थान पर राहुल शिवाले को फ्लोर लीडर न्यूक्त करने को कहा है सरकारी आंकडो के नुशार 2021 में एक लाग साथ हजार से अधिक भारतियों ने छोड़ी अपनी भारत की नागरिक्ता जिहां केंद्रिये ग्रिह मंत्राले द्वारा जारी किये गए आंकडो के नुशार अपनी नागरिक्ता छोड़ने वाले भारतियों की संख्या 2021 में उसमें उल्लेखनिये वर्धी देखने को मिली है 2020 में 85,256 के विपरीत 1,63,370 लोगों ने अपनी नागरिक्ता छोड़ी है 2019 में 1,44,017 भारतियों ने अपनी नागरिक्ता त्याग दी थी यह जानकारी केंद्रिये ग्रिहराज जिमंत्री डित्यानंद रायद्वारा लोकसभा में साजा की गई थी सरकार ने डीजल पेट्रॉल पर से घटाया टैक्स सीधे इतने रुपई के हुई कटोती जिहां भारत ने तेल उत्पाद को और रिफाइनर पर एक औप्रत्याशित कर में कटोती की और पेट्रॉल को निर्यात लेवी से छूट दी क्योंकि अंतरास्टिय दरो में गिरावटाई है इन बदलाव से रिलाइंस इंडस्टीज, ओयल एंड नेचुरल गैस कॉर्प और ओयल इंडिया लिमिटेड जैसी कमपनियों को मदद मिलेगी सरकार ने कहा कि उसने पेट्रॉल पर 6 रुपे प्रति लीटर के निर्यात कर को खतम कर दिया है ट्वीटर विवाद में एलन मस्क को नहीं मिली रहत, अक्टूबर में सुरू होगा ट्रायल मस्क की ओर से मामली में फरवरी तक का समय मांगा गया था कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं वीडियो पसंद आ हो तो वीडियो को लाइक और शेर करें और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चानल जियोविन्यूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं और हमारे ओल्ड और लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे प्लेलिस्ट और कम्मिनुटी टैप को जरूर चेक करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आपका सुक्रिया